हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Electrostatic Potential and Capacitance का लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Continuous Charge Distribution के वजह से कैसे हम लोग Electric Potential निकालते हैं। अच्छा, लेक्चर वन और लेक्चर टू बच्चों आप लोग ज़रूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंस है। दस दस चैप्टर में पूरे इलेवेंथ ट्वेल्थ फिजिक्स की बात करें तो उसके अंदर उस कॉन्सेप्ट का यूज़ होता है। और देखे होंगे हम लोग पढ़ना चाहते हैं पोटेंशियल, बीच में घुस जाता है Electric Potential एनर्जी। <laughs> भाई ये क्या है, एक बार और आएगा Electric Potential एनर्जी, जिसमें फॉर्मूला पर based various types of numericals हम लोग करेंगे, ठीक है, तो आते रहेगा। चलिए, लेकिन अच्छे से पढ़िएगा, कॉन्सेप्ट को समझते जाइएगा अंदरूनी से। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि भाई बॉडीज पर अगर चार्ज कंटिन्यूअस अगर डिस्ट्रीब्यूटेड होता है तो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकता है। तो कोई लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूटेड हो, या तो कोई सरफेस एरिया पर हो, कोई प्लेट पर, या पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड हो, यानी कि तीन जगह पर। बहुत बार पढ़ चुके हैं अब तो। तो देखो लाइन पर है तो लैम्डा दे के रखा है, पता है सब एक कलम का दाम है, एक कलम का दाम है, इस तरह नहीं, सब एक एक कलम का इस तरह से दाम है। जो हमें जरूरत पड़ेगा थोड़ा ज़्यादा का तो गुना कर करके कैसे चार्ज निकालते हैं वो देख लेते हैं। How to write charge in continuous charge distribution. तो देखो कैसे है, अगर टोटल चार्ज हम निकालना चाहें इस पर तो कैसे निकालेंगे, लैम्डा इंटू टोटल एरिया से, सॉरी लेंथ है यहाँ पर बच्चों, टोटल लेंथ से हम गुना कर दें, लाइन है ना तो टोटल लेंथ से गुना कर दिए तो ये निकल जाएगा टोटल चार्ज। अच्छा, एरियल डिस्ट्रीब्यूशन तो टोटल कैसे निकालेंगे, सिग्मा इंटू टोटल एरिया से गुना कर दो तो टोटल चार्ज निकल गया। उसी तरह से वॉल्यूम में टोटल चार्ज अगर निकालना हो तो रो इंटू टोटल वॉल्यूम से गुना कर दो तो टोटल चार्ज। अब इसी में अगर हमें जब जब छोटा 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 चार्ज का जरूरत पड़ता है, D Q D Q D Q, क्या करते हैं, लेंथ है तो भाई छोटा सा लेंथ ले लेते हैं डीएल डीएल डीएल, तो इस पर चार्ज भी कितना का होगा, एकदम तनी गो तनी गो लेंथ तनी गो चार्ज। कैसे निकालते हैं, तो डी क्यू इक्वल टू हो जाएगा lambda into DL DL DL, हो गया है ना। इसमें छोटा सा कोई अगर एरिया ले ले, एरिया प्लेट है, एरिया कहता है D A D A D A, तो इस पर चार्ज भी कितना होगा, एकदम तनी गो D Q D Q D Q. बहुत आसान है, D Q equal to sigma into क्या हो जाएगा, D A D A D A. Sigma है एक कलम का दाम बस। अब हमें कितना चाहिए, एकदम तनी को दाम चाहिए, ठीक है, तो तनी को एरिया से गुना करो तो तनी को निकलता है, <laughs> यानी कि वेरी वेरी स्मॉल। इसी में अब छोटा सा कोई वॉल्यूम ले लिए भाई, ये है मेरा क्या, D V D V D V, तो इस पर चार्ज कितना हो जाएगा, D Q D Q D Q. How to write, तो डी क्यू बराबर हो जाएगा rho into D V D V D V. तो ये देखो चार्ज के निकालने के तीन फॉर्मूले होते हैं। क्यू अगर लेंथ वाइज हो या एरिया वाइज हो, वॉल्यूम वाइज हो, यानी कि तीन रास्ते हैं, ठीक है। अगर छोटा भी चार्ज निकालना हो तो उसके भी कितने रास्ते हो जाएंगे, तीन रास्ते। चलिए नोट डाउन कर लीजिए। मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है। हाँ, तो हमारे पास टाइटल क्या है बच्चों, अब <laughs> title potential due to continuous charge distribution. तो डायरेक्ट सवाल से ही देखते हैं।
Find potential at point P. एक पॉइंट पी है, हमें पोटेंशियल निकालना है। तो भाई पोटेंशियल का जो बेसिक हमें जो पता है क्या कि कभी भी अगर कोई पॉइंट चार्ज हो क्यू, उसके कारण आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है पी, बताओ कि यहाँ पर पोटेंशियल क्या होगा, तो पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है अब हम जानते हैं, के आई इंटू जो भी चार्ज है तो के क्यू बटे क्या हो जाता है आर। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रख दो, नेगेटिव है तो नेगेटिव रख दो, और उसी के आधार पर पोटेंशियल भी पॉजिटिव नेगेटिव होता है। अब इसी पर जरा एक्सटेंड करते हैं, अगर कहीं छोटा सा चार्ज हो, पॉइंट चार्ज डी क्यू एकदम छोटा सा, तो उसके कारण आर दूरी पर पोटेंशियल कितना होगा। भाई ले रहे हैं चार्ज एकदम तनी हो तो पोटेंशियल 5000 वोल्ट थोड़ी ना होगा, तनी वही होगा। यानी इस पॉइंट पर आप पोटेंशियल लिखेंगे तो कितना लिखेंगे, डी वी एकदम छोटा सा होगा, क्योंकि चार्ज ही मेरा क्या है बहुत छोटा। तो ये आएगा कितना, K into D Q D Q D Q divided by क्या हो जाएगा, कितना डिस्टेंस पर आप निकाल रहे हो। और जब छोटा पोटेंशियल निकल गया छोटे चार्ज के वजह से, तो भाई पता है कि टोटल इंटीग्रेट अगर इधर कर दे इधर कर दे तो ये डीवी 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 बन जाएगा टोटल भी, और D Q D Q D Q integrate होकर के आ जाएगा क्यू। और डी क्यू मतलब तीन रास्ते, जैसी चार्ज जरूरत पड़े तीन रास्ते, तीन रास्ते, तीन रास्ते, हाँ ठीक है। इसको भी नोट डाउन कर लीजिए, नोट पॉइंट करके। पता जो भी लिखता हूँ ना उसको नोट्स में जरूर डालिए, जरूर डालिए। हर चीज़ आपको जो है ना सीधे तेजी बनाने के रास्ते पर चलेगा। चलिए देखते हैं। अब एक मेरे पास रड है, रड है ऐसे, उस पर टोटल चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है कंटिन्यूअसली प्लस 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 दे के रखा है लैम्डा, ठीक है। अच्छा टोटल लेंथ कितना है, कैपिटल एल। उस रड के एक एंड से ए डिस्टेंस पर जाकर एक पॉइंट पी है और हमें बोला है कि पोटेंशियल निकालो पॉइंट पी पर। तो हम कैसे बोले कि अगर यहाँ पर कोई पॉइंट चार्ज रहता ना क्यू और बोलता आर डिस्टेंस पर, तो के क्यू बटे आर. लेकिन भाई यहाँ पर क्या है, यहाँ से स्टार्ट होता है रड और कंटिन्यूअसली जा रहा जा रहा जा रहा, यानी कि लेंथ वाइज है तो DL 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 जाते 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 यहाँ तक है। तो बोले अच्छा ऐसा करते हैं, जब पता है कि वेरिएबल है हर जगह पर चार्ज है, तो सबसे पहले किसी भी जगह पर छोटा सा लेंथ पर छोटा सा चार्ज मान लेते हैं, उसके कारण पोटेंशियल निकाल लेके यहाँ वो होगा एकदम छोटा सा, बस इंटीग्रेट कर देंगे पूरे रड का, आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले क्या करें, देखो जब भी ऐसा वेरिएबल होता है तो हम लोग करते क्या है कि लेट इस पॉइंट पर निकालना है ना, तो यहाँ से एक वेरिएबल डिस्टेंस पर जाते हैं, लेट एक्स डिस्टेंस पर गए और हम लोग क्या करते हैं छोटा सा लेंथ ले लेते हैं, कितना, dx। अब यही छोटा सा लेंथ लिए हैं dx अगर, तो इस पर चार्ज कितना होगा, जैसे ही छोटा सा लेंथ लिए हैं तो भैया इस पर चार्ज भी होने वाला है क्या, dq dq dq। तो बोलेंगे small amount of potential at point P due to the small amount of the charge at a distance x। ये अंग्रेजी हो गया, चाहो तो आप लिख सकते हो, जरूरत नहीं है बच्चों। चलिए तो हम लोग क्या बोले कि dV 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 at point P, at point P पर क्या होगा, छोटा सा जो पोटेंशियल ये होगा ये हो जाएगा k इंटू डी क्यू, यानी कि के क्यू डिवाइडेड बाई कितना डिस्टेंस x।
ठीक है, अब हमें इसी को क्या कर देना, इंटीग्रेट। तो बोले कि भाई यहाँ देखिए जरा, सिंस लैम्डा दिया हुआ तो how to find D Q, तो हम लोग जानते हैं कि डी क्यू बराबर क्या हो जाता है, लैम्डा इंटू छोटा सा लेंथ, लेंथ कितना लिए है डी एक्स, तो ये हो जाएगा lambda into d x d x d x, lambda is a constant. तो हम लोग यहाँ पर सेटिंग कर दें, ये के लैम्डा डी एक्स और ये हो जाएगा बटे x, this is small amount of potential. ठीक है, तो how to find total potential, integrate कर दो, कर दो इंटीग्रेट। तो भैया ये जीरो से लेकर करके भी, यानी कि what is the total potential, और कहाँ से कहाँ तक देख रहे हो, के लैम्डा जो है ये कांस्टेंट इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा, d x, x x x variable है। तो बोले एक्स स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, तो बोलेंगे देखो स्टार्ट तो यहाँ से हो रहा है, या इतना दूर तक में तो चार्ज है ही नहीं, चार्ज यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो बोलेंगे it is starting, यानी एक्स हमको लेना है कहाँ से, ए से लेंगे और चले जाएंगे कहाँ तक, यहाँ तक, डी एक्स डी एक्स। तो वो कितना डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक टोटल डिस्टेंस देखो ए प्लस एल, यानी कि बोलेंगे d x d x A से स्टार्ट होगा और ए प्लस एल तक हमको इंटीग्रेट करके लेके जाना है। तो समझो कि टोटल चार्ज इंक्लूड हो गया। ठीक है, लिख लीजिए। तो ये बन जाएगा मेरे लिए v, और ये k lambda देखो बाहर आ गया, dx बटे x का इंटीग्रेशन होने जा रहा है a से लेकर के a plus L तक, के लैम्डा गया बाहर, dx बटे x क्या होता है, ये पूरा इंटीग्रेशन हम सिखा के रखे हैं बेसिक मैथमेटिक्स फॉर फिजिक्स के अंदर, है ना, प्लेलिस्ट में सारा लेक्चर्स है। इसका होता है बच्चों L N x, L N x. देखो दो चीज़ है, या तो आप एल एन एक्स बोलो, ये नेचुरल लॉगरिदम होता है, या आप अगर लॉग एक्स बोलते हो ना तो बेस यहाँ पर ई लगा दिया करो, ठीक है, एकदम सबसे सटीक। अगर ये लगा दोगे तो ज़िंदगी में कभी गलती होगा ही नहीं। इसीलिए तो सबसे अच्छा क्या है, जब भी नेचुरल लॉग, देखो कुछ भी इंटीग्रेशन वगैरह कहीं लॉग जो आता है ना, चाहे इंटीग्रेशन हो डिफरेंशिएशन हो कुछ भी, वो सब रहता है नेचुरल लॉगरिदम, सब रहता है नेचुरल लॉगरिदम, ठीक। इसलिए लॉग एक्स कभी लिखते हो तो बेस ई लिखा करो हमेशा। और नहीं अगर सिर्फ एल एन लिख रहे हो तो अंडरस्टूड है कि भाई एन, एन मतलब नेचुरल, एल से लॉगरिदम, तो नेचुरल लॉगरिदम कहाँ से कहाँ तक, ए से लेकर के ए प्लस एल तक। तो चलिए लिखते हैं, के लैम्डा आ गया बाहर, ये हो जाएगा एल एन, एक्स के जगह पर रख देंगे ए प्लस एल माइनस, पहले ये सब्सटीट्यूट किया, माइनस एल एन क्या हो जाएगा ए, और उसके बाद क्या है प्रॉपर्टीज हम लोग लगाते चले जाएंगे। देखो के लैम्डा यह क्या लॉग इतना अब माइनस लॉग इतना, यानी log A minus log B, ये हो जाएगा लॉग ए बटे बी, तो ये हो जाएगा लॉग यानी कि जो भी है ये ए अब बटे क्या हो जाएगा बी। किन्हीं को दिक्कत लग रहा है कि प्रॉपर्टी कुछ है ऐसा कुछ, यूट्यूब में टाइप करिएगा लॉगरिदम Physics Linx. किन्हीं को एंटी लॉगरिदम का शॉर्ट ट्रिक का जरूरत पड़ेगा, चाहे केमिस्ट्री हो चाहे बायोलॉजी चाहे मैथ्स, कहीं भी जरूरत पड़ जाए भाई कभी भी, और लगे कि आपको कैलकुलेटर हमको जरूरत पड़ना, मतलब कैलकुलेटर का जरूरत पड़ता है कैलकुलेट करने के लिए, तो समझिए कि इसका मतलब है कि अनिल सर का वीडियो आपने देखा ही नहीं। <laughs> अगर देख लोगे anti logarithm Physics Linx YouTube में टाइप करके, कैलकुलेटर की जरूरत ना पड़ी, जिंदगी में कभी नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिना कैलकुलेटर का कैसे कैलकुलेट करते वो सारा ट्रिक बता चुके हैं।
खट खट खट, ताकि जो है कंपटीशन में या बोर्ड्स में कहीं भी आता है ना तो आप यूज़ करके तुरंत आंसर निकाल सको। तो बच्चों यही मेरे लिए क्या हो गया आंसर। कभी कभी इस फॉर्मेट में भी रहता है एल एन, देखो ये इधर भी डिवाइड कर देंगे इधर भी डिवाइड कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, ए यहाँ के तो वन हो जाएगा प्लस एल बटे क्या हो गया A. This is the total potential due to इतना। तो बहुत आसान है, लेकिन हाँ पता है कि यार है ना, अगर नहीं पढ़ा हुआ है इलेवेंथ में ये सब लॉगरिदम या एंटी लॉगरिदम, इसलिए बता देता हूँ बच्चों, क्योंकि पता नहीं पता रहेगा तो हम कैलकुलेटर से कैलकुलेट करते हैं और समय बर्बाद होता है हमारा, उतना हम तो हम कैलकुलेट करके आगे निकल जाएंगे। <laughs> चलिए, potential due to a charged circular arc. अब हमारे पास कोई एक सर्कुलर आर्क दिया हुआ है, अल्फा एंगल टोटल यहाँ से यहाँ सबटेंड कर रहा है आर डिस्टेंस पर, टोटल चार्ज है क्यू। हमको इस आर्क के वजह से ओ पॉइंट पर पोटेंशियल निकालना है। देखो पहला क्या लिखे है, इन टर्म्स ऑफ क्यू ही, आंसर क्यू के टर्म्स में ही हो, ठीक, पहला ये है। दूसरा देखो इसी का जस्ट कट कॉपी पेस्ट, लेकिन जो है ना इन टर्म्स ऑफ लैम्डा। अब लैम्डा दे के रखा है क्योंकि पता है कोई आर्क अगर है इस तरह से तो है क्या एक्चुअली लेंथ ही तो है, यानी लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूशन है तो लैम्डा दे के रखा है। तो क्यू के टर्म्स में भी आंसर बड़ी पॉपुलर है और लैम्डा के टर्म्स में भी आंसर बहुत पॉपुलर है। आपको सब पता चल जाएगा कि लैम्डा का जो हम you answer लाएंगे किस टाइप ऑफ सवाल में यूज होता है और क्यू के टर्म्स में लाएंगे तो किस टाइप का सवाल में यूज होता है। और चलिए सबसे पहले ए पार्ट बनाते हैं, तो इसको ए नामकरण दे देते हैं। चलिए ठीक है, क्या करते हैं <clears throat> तो बोलते हैं जैसे भी है ना, जब भी कभी कोई सर्कुलर ऐसे आर्क आता है तो हम लोग को पता है कि भाई लेट बनाने का तरीका आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड से ऑलरेडी जान रहे हो। क्या करते हैं हम लोग, लेट सेंटर से ऐसे लाइन लिए, आधा इधर आधा इधर हमने डिवाइड कर दिया, यानी कि टोटल अल्फा एंगल है तो समझो अल्फा बटे टू इधर और अल्फा बटे टू इधर। तो बोलते हैं लेट कोई थीटा एंगल पर हम इधर गए, कोई थीटा एंगल पर हम इधर गए और यहाँ पर देखो, एक सेकंड बच्चों मैं बना लेता हूँ जरा, ठीक है, गए यहाँ पर और छोटा सा लेंथ यहाँ पर ले लेते हैं, क्या है भाई लेंथ ले लेते हैं, let it be d x, और अगर डी एक्स लेंथ लेंगे तो इस पर चार्ज जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा मेरा डी क्यू। तो कितना एंगल में वो सबटेंडेड रहेगा, छोटा सा एंगल में सबटेंडेड है। देखो कितना सा एंगल में सबटेंडेड है, ये है मेरा डी थीटा, यानी कि थीटा एंगल पर गए, डी थीटा में हमने देखा छोटा सा चार्ज है वहां पर डी एक्स लेंथ के अंदर डी क्यू, तो बोलते हैं कि भाई डी क्यू छोटा सा जो उसकी वजह से यहां पर पोटेंशियल क्या होगा, तो डी वी। तो वही डी क्यू डी क्यू जो भी चार्जेस है हम यहां से लेकर के वहां तक इंटीग्रेट कर देंगे तो निकल जाएगा, ठीक, टोटल एंगल। अच्छा देखते हैं अपने आप आपको समझ में आएगा कि हमें क्या जरूरत है, उसके आधार पर हम एंगल को डिवाइड करेंगे इधर अल्फा बटे टू अल्फा बटे टू देखते हैं। तो बोलते हैं भाई छोटा सा पोटेंशियल निकालना कहां पर है, एट पॉइंट ओ पर।
डी वी इक्वल टू हो जाएगा के इंटू छोटा सा चार्ज हमने लिया है तो के क्यू बटे आर, तो वहाँ से वहाँ तक डिस्टेंस कितना है, आर ही होगा, क्योंकि सर्कल इस तरह से बना हुआ तो ये भी डिस्टेंस आर है, तो ये भी डिस्टेंस कितना होगा, आर ही होगा। अच्छा अब इंटीग्रेट करते हैं तो टोटल इंटीग्रेशन ऐसे लगाएंगे, डी वी डी वी तो पता है कि वी बन गया टोटल पोटेंशियल, के और आर कांस्टेंट है, है ना, कहीं भी चले जाओ आर तो कांस्टेंट, तो के बटे आर चला गया बाहर, इंटीग्रेशन हो गया D Q D Q D Q. और देखो दे करके यहाँ पर क्या रखा है, जरूर हमने लिया है डी एक्स लेंथ में डी थीटा एंगल के अंदर सबटेंडेड है वो छोटा सा चार्ज, लेकिन सिंस D Q D Q D Q तो भैया टोटल चार्ज ही दे करके रखा है मेरे आर्क पर, आर्क के ऊपर क्या क्यू, तो D Q D Q D Q का इंटीग्रेशन ही क्या होता है क्यू, तो यानी कि ये हो गया मेरे लिए क्या बहुत आसान है, तो डी क्यू डी क्यू क्या बन गया क्यू, तो देखो पोटेंशियल एट पॉइंट ओ क्या निकल गया के क्यू बटे आर, बहुत आसान। बोलोगे हैं ये ये था, इसे तो कुछ करना ही नहीं, बिल्कुल कुछ नहीं करना है। यानी कि कभी कोई अगर आर्क हो हमारे पास दिया हुआ, कितना भी एंगल में बच्चों सबटेंडेड हो, ठीक है, बस एक कोई आर्क अगर हो तो के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर उसके सेंटर पर, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। चलिए अब देखते हैं लैम्डा के टर्म्स में होगा तब क्या करेंगे, तो बस वही काम करना है। बोले कि सिंस आर्क यहाँ से लेकर के यहाँ तक सबटेंडेड है तो हम लोग बोलते हैं कि भाई सेंटर से एक लाइन ले लेते हैं, देखो सेंटर से एक लाइन ले लेते हैं, ऐसे जाते हैं, लेट लेट कोई थीटा एंगल पर गए और वही छोटा सा डी थीटा एंगल के अंदर डी एक्स लेंथ लेते हैं, वहां पर छोटा सा चार्ज उसके वजह से निकाल लेंगे। देखेंगे इंटीग्रेशन में हमें क्या जरूरत पड़ता है, उसके आधार पर हम लोग ब्रेक करेंगे उसको, ठीक है। तो पहले मैं लाइन बना देता हूँ, नहीं तो टेढ़ा बन जाएगा लाइन बड़ा। एक मिनट एक मिनट हटता हूँ स्क्रीन से बच्चों, थोड़ा सा मेरे को बना लेने दो जरा। हाँ ठीक है, क्या करें, ये है डी थीटा में छोटा सा लेंथ है, एकदम छोटा सा भुच्ची को लेंथ है। <laughs> चार्ज कितना हो जाएगा इस पर, D Q D Q D Q. लेकिन ये जो डी क्यू है अब हमें पता है लैम्डा दे के रखा है, तो डी क्यू कैसे निकालेंगे, लैम्डा इंटू जितना लेंथ है डी एक्स। तो इसकी वजह से यहाँ पर पोटेंशियल क्या होगा, छोटा सा। अब पोटेंशियल का कोई डायरेक्शन ही नहीं होता, बड़ा मस्त है, इधर इधर ये सब कोई कंपोनेंट्स ब्रेक करने की जरूरत ही नहीं है, बहुत आसान है, सिर्फ लिखते जाइए। देखो तो D V D V D V जो हो जाएगा वो हो जाएगा के इंटू के क्यू बटे आर होता है, तो के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर, ये डिस्टेंस are है, ये वाला भी आर हो गया, हो गया। अब टोटल अगर इंटीग्रेट अगर करें तो भाई D V D V D V इधर तो बन गया भी, जीरो से लेकर के भी तक, ये कैसे इंटीग्रेट करें, तो के और आर देखो कांस्टेंट है तो ये इंटीग्रेशन के बाहर हो गया भैया D Q D Q D Q. How to find D Q, अब लैम्डा के टर्म्स में है तो डी क्यू बराबर होगा डी क्यू बराबर हो जाएगा lambda into d x d x d x. बोलो कि सर कर क्या रहे हो आप? मैं निकाल रहा हूं कि ऐसे आर्क है, सेंटर पर गए, लेट थीटा पर इधर गए तो छोटा सा लेंथ डी एक्स लिए तो डी क्यू चार्ज मिला। जैसा इधर थीटा पर आप गए और कंटिन्यूस Distribution यानी यहां से लेकर के यहां तक d x d x d x कितना लेंगे, infinite d x d x d x होगा। तो जैसा आप इधर ले रहे हो थीटा पर, सेम थीटा पर आप इधर जाओगे तो उसका काउंटर करने के लिए इधर भी तो चार्ज है, यानी कि भैया यहाँ से आपने लिया तो इधर से भी लो। तो एक्चुअली लेना हमें कहाँ से कहाँ पड़ेगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तब जा करके निकलेगा टोटल पोटेंशियल। तो हम बोले कि सेंटर से जब हमने देखो टोटल एंगल अल्फा के अंदर सबटेंडेड है, बीच से ऐसे जब डिवाइड किए तो इस साइड कितना हो गया अल्फा बटे टू और उस साइड अल्फा बटे टू। तो सिंस इसको आप ओरिजिन जैसा ट्रीट करो तो इधर लेफ्ट साइड माइनस बोल देते हैं तो उधर प्लस बोल देते हैं, यानी एंगल में कहाँ सबटेंडेड है, यह है माइनस अल्फा बटे टू, यह है जीरो और राइट साइड हो जाएगा प्लस अल्फा बटे टू। ये लाइन अगर देखोगे ऐसे तो ओरिजिन जैसा कि इधर यहाँ, तो कहीं ना कहीं ये जो है ना कहाँ से कहाँ तक आप जो डी थीटा डी थीटा लिए हो, D Q D Q charge, ये डी थीटा एक्चुअली कहाँ से कहाँ जाना चाहिए, यहाँ से आप स्टार्ट करो d theta d theta d theta लेते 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 वहाँ तक जाओ, यानी ये थीटा का जो इंटीग्रेशन हो माइनस अल्फा बटे टू से लेकर के अल्फा बटे टू तक हो। तो हमारा टारगेट है कि एक वेरिएबल में हम लाएं थीटा के अंदर ताकि हम इंटीग्रेट कर सकें। अभी तो इसमें थीटा दिख ही नहीं रहा है, तो लिखने की कोशिश करते हैं। ये हुआ इक्वेशन नंबर वन। लैम्डा तो कांस्टेंट है, बहुत अच्छा है, लेकिन dx, how to find dx, तो dx को d theta में हम कैसे लाएं, तो ये जो छोटका ई वाला दिख रहा है ना, इसके अंदर चलते हैं। देखो ऐसे क्या है, एक Circular Arc है, देखो ऐसे इस तरह से, थोड़ा सा मैं बड़ा बनाता हूं समझने के लिए। इसका लेंथ लिया है हमने dx, ये है एकदम छोटा सा एंगल d theta और ये है मेरा r। तो इसी में हम लोग जानते हैं सिंस सर्कल है तो एंगल बराबर होता क्या है, एंगल होता है कितना आर्क लेंथ है डिवाइडेड बाई रेडियस आर, लिख सकते हैं इसको। तो dx बराबर जो है उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखो r into d theta, this is equation number two. तो एक तो dq निकल गया लैम्डा dx और वो जो dx है वो आ गया मेरा r d theta, तो उसको हम वहां पर रख देते हैं। तो देयरफॉर dq बराबर आ जाएगा लैम्डा r, ये हो गया d theta, this is equation number क्या हो गया थ्री। हेंस हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर बच्चों क्या लिख सकते हैं कि भाई इंटीग्रेट, देखो k बटे आर और d q d q d q के जगह पर क्या लिख देंगे लैम्डा आर आई इंटू क्या हो गया डी थीटा, ताकि पता चले इंटीग्रेशन एक्चुअली कहाँ करना है। ये आर आर देख रहे हो क्या है बच्चों, ये गया, इंटीग्रेशन सिर्फ होगा d theta d theta d theta का। तो कहाँ से कहाँ तक, बोले माइनस अल्फा बटे टू से लेकर के प्लस अल्फा बटे टू तक चले जाइए तो भैया पूरा हो जाएगा, है ना। देखिए आसान हो गया, आर आर चला गया, तो दिस इज के लैम्डा, तो डी थीटा डी थीटा का इंटीग्रेशन हो जाएगा थीटा माइनस अल्फा बटे टू से लेकर के प्लस अल्फा बटे टू तक, तो this is the total potential, है ना। एकदम आसान लग रहा होगा ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड में तो क्या, इलेक्ट्रिक फील्ड में तो डायरेक्शन वगैरह भी होता था, यहाँ तो कुछ नहीं है।
लिखते हैं तो V equal to K lambda, सबसे पहले क्या रखेंगे, अल्फा बटे टू माइनस, फिर थीटा के जगह पर क्या है, माइनस अल्फा बटे टू, तो ये हो जाएगा माइनस अल्फा बटे टू। हेंस के लैम्डा, देखो अल्फा बटे two minus minus plus alpha बटे टू, तो टोटल आ जाएगा के लैम्डा, आधा रुपया प्लस आधा रुपया एक रुपया यानी कि अल्फा। तो this is the value of क्या है, potential due to a circular arc in terms of lambda, K lambda alpha, K lambda alpha, K lambda alpha. और पॉइंट टू बी नोटेड, ये जो अल्फा होना चाहिए, alpha must be in radian, क्या चीज में होना चाहिए, radian, and not in degree, and not in degree, degree में नहीं होना चाहिए। एसआई यूनिट है ना वोल्टेज जैसे बच्चों, ये भी एसआई यूनिट में हम लोग सब चीज़ लेते हैं, इसीलिए एसआई यूनिट इसका रेडियन होता है, एंगल का आपको तो रेडियन में रखना पड़ेगा। अब देखते हो रेडियन आ गया, डिग्री में नहीं होना चाहिए, थर्टी डिग्री के अंदर टोटल दे तो how to find radian. मान लो कभी दे दे सिक्सटी सिक्स डिग्री कुछ ऐसा दे दे तो रेडियन में कैसे लिखोगे। इसीलिए मैंने क्या किया है, <laughs> बेसिक मैथमेटिक्स फॉर फिजिक्स के अंदर ट्रिग्नोमेट्री के अंदर सबसे पहला जो तीन लेक्चर में कवर करवाया पूरा ट्रिग्नोमेट्री में, पहला में रेडियन और डिग्री का ही कन्वर्जन करवाए। क्यों? क्योंकि फिजिक्स के अंदर जरूरत पड़ता है, नहीं पढ़ाएंगे तो अभी आधा घंटा मेरे को अभी पहले ये पढ़ाना पड़ता <laughs> नहीं तो फिर फास्ट कैसे कैलकुलेट करोगे। देखो अभी न्यूमेरिकल्स में भी देखते हैं। तो दो चीज़ आया, v equal to क्या आया भाई, कोई भी आर्क अगर दिखाई दे, अगर चार्ज हो या लैम्डा हो, चार्ज में होता है तो के क्यू बटे आर और लैम्डा में होता है तो के लैम्डा अल्फा। तो इसको एक ब्रैकेट में घेर करके आप रख रख सकते हो के लैम्डा अल्फा के क्यू बटे आर, जो जरूरत पड़ेगा उसका हम यूज करेंगे। चलिए देखते हैं सवाल। Find potential at centre O. एक सर्कल है, पूरे सर्कल पर देखो सिर्फ पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड और प्लस लैम्डा दे के रखा है। बोलता है कि यहां पर क्या होगा। अभी हमने पढ़ा कि कोई भी अगर आर्क है तो सीधे देखो कि कितना एंगल है, कितना एंगल, बस एंगल देख लो टोटल, बस हो गया। तो के लैम्डा अल्फा, यहां देखो क्या है, तो ये पूरा सर्कल है। तो भैया इस जगह पर टोटल एंगल कितना सबटेंड कर रहा है, तो अल्फा बराबर कितना हो जाएगा टोटल 360 डिग्री। कितना है 360 डिग्री में टोटल है डिस्ट्रीब्यूटेड, तो 360 डिग्री को हम लोग लिखते क्या है 2 पाई, पाई मतलब 180 इंटू टू करो 360 डिग्री, है ना। तो हम डायरेक्ट बोलेंगे कि पोटेंशियल एट द सेंटर हो जाएगा फॉर्मूला के लैम्डा अल्फा, के लैम्डा अल्फा। तो के लैम्डा अल्फा को लिखना पड़ेगा क्या चीज में, रेडियन में, पाई के टर्म्स में, यानी कि two pi K lambda, two pi K lambda. तो ये हो जाएगा पोटेंशियल एट द क्या है सेंटर। तो देखो इस तरह से जरूरत पड़ता है। प्लस लैम्डा मतलब पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब इसी का जस्ट एक काउंटर पार्ट, आधा जो सेमी सर्कल है उसमें प्लस लैम्डा है, प्लस प्लस, और नीचे जो है उसमें माइनस माइनस है, माइनस लैम्डा। बोलता find the potential at centre O. देखिए आ रहा है ना जबरदस्त, धीरे धीरे धीरे।
तो हम बोलेंगे भाई जो भी प्लस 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 है कितना अल्फा है वो बता दो। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है 180 डिग्री, इसका मतलब कि पाई। तो पाई में बोलेंगे प्लस है, अच्छा और फिर नीचे भी तो 180 डिग्री है, तो इसमें अल्फा इक्वल टू कितना है पाई, 180 डिग्री है। माइनस वाइनस नहीं लेना, बस एंगल चेक करो कि कितना है। तो ये कितना 180 डिग्री, 180 डिग्री के अंदर माइनस है। कैसे लिखेंगे ये देखो, potential at the centre O, तो बोलेंगे ये जो वी होगा यहाँ पर एक तो प्लस लैम्डा के भी कारण होगा, प्लस एक माइनस लैम्डा के भी कारण होगा, ठीक है। प्लस लैम्डा के कारण तो हम जानते हैं लैम्डा में होता है तो आर्क के वजह से के लैम्डा अल्फा, तो लिखते हैं देखो के लैम्डा अल्फा, अल्फा कितना है पाई। ये देखिएगा अगर प्लस लैम्डा होना तो प्लस लिख दीजिए, माइनस लैम्डा होना तो माइनस लिख दीजिए। जैसे कि चार्ज क्या होता है, प्लस चार्ज है तो प्लस लिखो, माइनस है तो माइनस। लैम्डा है क्या, टोटल चार्ज कितना है पर यूनिट लेंथ, यानी है तो चार्ज ही, एक कलम का ये दाम है तो दाम ही, <laughs> चाहे चार रुपया हो चाहे पाँच रुपया हो, तो वह प्लस माइनस यहाँ प्लस। ये कैसे लिखेंगे देखो के लैम्डा भैया माइनस है तो माइनस लैम्डा लिख दो, अल्फा कितना है पाई, तो ये देखो के lambda alpha sorry के lambda pi minus के लैम्डा पाई, दोनों प्लस माइनस हो गया, कहानी खत्म। यानी कि potential at the centre will be क्या है जीरो। जितना चार्ज ऊपर उतना ही चार्ज नीचे, ऊपर के कारण दस रुपया, नीचे के कारण भी दस रुपया, लेकिन ओपोजिट नेचर का है, प्लस दस माइनस दस, कहानी खत्म, सेंटर पर चार्ज हो गया खत्म। <clears throat> तो ये नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो find potential at the centre O. अब क्या किया है, एक आर्क जो है ना Circular Arc प्लस लैम्डा है लेकिन 60 डिग्री के अंदर, ठीक है, और बाकी जो बचा वहां माइनस माइनस माइनस। तो हम करें क्या, ये तो खुद से ट्राई करो, बनना चाहिए। एक बार जरा वीडियो रोको और खुद से ट्राई करो, फिर देखो कि मेरा आंसर जो है आपके साथ मैच करता है कि नहीं, ठीक। <clears throat> तू प्यार है, आ रहा है आंसर, ठीक है, है ना, कर पा रहे होगे। <laughs> इसमें जरूरत पड़ेगा थोड़ा सा पाई का कन्वर्जन वाला। देखो तो क्या करें, माइनस माइनस माइनस, हाँ कितना डिग्री है, तो टोटल है 360 में से 60 माइनस कर दो तो ये हो गया 300 डिग्री, ठीक। अब हमें पता है कि जो भी डिग्री उसको पाई में जरूरत पड़ता है, तो 60 डिग्री को कैसे लिखेंगे, तो अगर ट्रिग्नोमेट्री में तेज बने हुए होगे, मेरा वाला तेज जैसे मैं बनाता हूँ, छः छः का मतलब तीन, पाई बटे थ्री खड़ाक से आंसर। <laughs> इस, इस तरह से बन करना है, ठीक। ये नहीं कि मेरे तरह से मत करिएगा जैसे हम लोग को एलेवेंथ में सिखाया गया था 180 इंटू पाई बटे एक सौ अस्सी या एक सौ अस्सी ऐसे कर करके रटो रटते थे, उसमें से कभी 180 बटे पाई गुना कर दिए, कभी पाई बटे 180, दो दो ये को चीज चीज था, कुछ तो गुना कर ही देगा ना इंसान। <laughs> 60 लड़का अगर क्लास में बैठा हुआ है तो 20-25 <laughs> मान लीजिए 180 बटे पाई, तो आधा पाई बटे 180, बाद में बोलेगा अच्छा ये पलट के करना था। वैसे नहीं भैया, what is your name, my name is Anil Kumar, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा अनिल ने सुनील नाम था, अच्छा भाई काय का सुनील, एक नाम है बस, उस तरह का कॉन्फिडेंस एकदम जनरेट हो। छः छः मतलब तीन, तीन तीन मतलब छः, खटाक से दन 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 एकदम, छः मतलब तीन हो गया, कहानी खत्म।
यानी पाई बटे थ्री। अच्छा 300 डिग्री को बहुत फास्ट कैसे करोगे? वैसे नहीं कि 180 वाला रटंती विद्या, मैं तो रटंती विद्या I hate यार, वो तो भूल ही जाऊंगा मैं। हाँ तो 300 का कैसे करेंगे? तो देखो ऐसे करो, छः छः पच्चीस तीस, टेबल बचपन से पढ़े, वन टू थ्री फोर इस सब का टेबल याद है। तो छः पच्चीस तीस यानी इसको कह सकते हैं कि सिक्सटी इंटू भैया पाँच कर लो ना तो तीन सौ हो जाएगा। छः मतलब छः मतलब होता है तीन, तो नीचे, नीचे तीन आ गया, इधर आ गया फाइव, यानी कि कितना आ जाएगा फाइव पाई बटे थ्री। देखो ये वो बात बताता हूँ, पढ़ना वही चीज़ है लेकिन तरीका बदल करके, है ना। छः पच्चीस तीस, छः मतलब तीन और पाँच यानी फाइव पाई बटे थ्री, खटाक से आंसर। एकदम ट्रिक वाइज पढ़ो। हाँ तो हम क्या करें, बोले भैया पोटेंशियल एट द सेंटर जो होगा ना, तो ये दोनों के वजह से होगा, एक तो प्लस लैम्डा के वजह से भी होगा और माइनस लैम्डा के वजह से भी होगा। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल है, जितने भी चार्जेस हैं उसके वजह से। प्लस लैम्डा के कारण के लैम्डा, के लैम्डा प्लस लैम्डा है तो भैया plus lambda, K lambda alpha, alpha कितना है देखो सिक्सटी डिग्री, छः मतलब तीन, ठीक है, प्लस यहाँ पर हो जाएगा के माइनस लैम्डा और अल्फा तीन सौ, तीन सौ मतलब कितना है फाइव पाई बटे थ्री, आंसर, कहानी खत्म। बस अब जोड़ घटाओ तो हो ही जाएगा। के लैम्डा पाई बटे थ्री, के लैम्डा पाई बटे थ्री, ये तो माइनस फाइव है बच्चों, ये वाला कितना है प्लस वन, तो कितना हो जाएगा माइनस फोर के लैम्डा पाई बटे कितना हो जाएगा three. This is the potential at the कितना सेंटर। नहीं ठीक है, के लैम्डा पाई बटे थ्री, के लैम्डा पाई बटे थ्री कॉमन ले लो, माइनस फाइव यहाँ plus one, minus five plus one कितना आ जाएगा माइनस फोर, तो माइनस फोर के लैम्डा पाई बटे थ्री। और अगर एप्सिलॉन नॉट के टर्म्स में कभी दिया हो ऑप्शन में तो के को लिखोगे वन बटे four pi epsilon naught, four four cut जाएगा तो एप्सिलॉन नॉट के टर्म्स में आंसर आ गया। तो इस तरह से यानी कैसा भी डिग्री हो कर लीजिए। चलिए अब आते हैं, Circular Arc ही है लेकिन क्या है, पोटेंशियल हमें निकालना है on the axis of a charged circular ring. तो ये रिंग कैसे रखा हुआ है, ये रिंग कैसे रखा हुआ, देखो रिंग है, अगर ऐसे मैं रखूंगा ना तो डायग्राम बनेगा पता है कैसे, ऐसे सर्कल, लेकिन ये ऐसे नहीं रखा हुआ बोर्ड पर, कैसे ऐसे इस तरह से। तो इस तरह से डायग्राम हम कैसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं, जो कि इस तरह से बना हुआ है, यानी ऐसे रखा हुआ ना कि ऐसे, ठीक है। तो ऐसे है, पूरा प्लस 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 डिस्ट्रीब्यूटेड है। देखो ऐसे है बच्चों, plus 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 plus, तो इसका ये वाला जो हो जाएगा बीच में सेंटर, यहां से एक्स डिस्टेंस दूरी पर जाके ऑन द एक्सिस पे बोल रहे हैं कि एक पॉइंट है हमारे पास यहाँ एम, बताओ कि यहाँ पर पोटेंशियल क्या होगा। और देखो यहाँ पर चार्ज क्या दे के रखा है, देख रहे हो क्यू, यानी कि रिंग पर अभी हमने देखा कि lambda plus lambda minus lambda में क्या यूज करते हैं, के लैम्डा अल्फा। और कोई भी रिंग अगर हो उस पर अगर चार्ज के टर्म्स में दिया हो तो हमें पता है के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर, <laughs> ठीक है, कोई आर्क के वजह से है तो आर्क ही। तो चलिए देखते हैं क्या करें, क्या करें, कुछ नहीं करना है, छोटा सा छोटा सा कुछ चार्ज लें, इसको मैं रखता हूं तभी समझ में आएगा। देखो ऐसे है ना, क्या करते हैं, ये एक्सिस है यहाँ ऐसे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, बोले भाई कहीं भी आप जाकर के छोटा सा चार्ज ले लो डी क्यू, ठीक है, डायरेक्शन वगैरह तो है नहीं ऐसे, तो बोले डी क्यू चार्ज ले लो। तो लेट हम लोग यहाँ पर छोटा सा लेंथ में चार्ज ले लेते हैं, कितना, डी क्यू। इसकी वजह से यहाँ पर पोटेंशियल होगा क्या, तो ये दूरी हमको लेना पड़ेगा, ये दूरी हमको लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मैं देखो ये आर रेडियस कांस्टेंट है, एक्स डिस्टेंस पर निकाल रहे हैं तो भैया ये भी कांस्टेंट है कि कितना डिस्टेंस पर, ये ले लेते हैं लेट इट बी आर, यानी यहाँ मैं बोलूँ तो आर और एक्स ये क्या है, कांस्टेंट है, वेरिएबल नहीं है, ताकि ऐसा ना लगे कि इंटीग्रेट करना है, नहीं। अच्छा <clears throat> कहीं से भी बच्चों, कहीं से भी इस पॉइंट पर देखोगे, ठीक, चाहे ऊपर टॉप पॉइंट से आप देखो, टॉप से ये डिस्टेंस है मान लो स्मॉल आर, तो यहाँ भी नीचे भी देखोगे तो कितना डिस्टेंस होगा स्मॉल आर. आप इस साइड से भी देखो, यहाँ से भी देखोगे तो कितना डिस्टेंस होगा स्मॉल आर. चारों तरफ से क्या है, सिमेट्री है, कहीं से भी देखो ऐसे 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 ऐसे, सब तरफ से क्या है small R small R small R, तो यानी आर भी क्या आ जाएगा पता है, कांस्टेंट ही आ जाएगा, और वो होगा क्या, पाइथागोरस से निकाल सकते हैं। परपेंडिकुलर, यह है बेस, तो ये हाइपोटेनियस, तो रूट अंडर क्या हो जाएगा, P square plus B square, यानी कि आर स्क्वायर प्लस कितना है, एक्स स्क्वायर। तो बोलते हैं क्या, on the axis at point M होगा क्या, तो छोटा सा कोई पोटेंशियल अगर बोले तो ये होने वाला क्या है, के क्यू, लेकिन छोटा सा पोटेंशियल तो छोटा सा चार्ज, के क्यू बटे आर, और ये आर है रूट अंडर क्या है, आर स्क्वायर प्लस क्या है, एक्स स्क्वायर। यानी इन टर्म्स ऑफ चार्ज बड़ी आसान होता है। और इन टर्म्स ऑफ चार्ज जो मैं ये लिख रहा हूँ ना, आईआईटी में बहुत पहले 1992 में पूछा गया, फिर मेंस में पूछा गया, फिर NEET में, फिर बाहर आते रहता है सवाल एकदम। ये दोनों जगह पर तो सेम, बस थोड़ा सा चेंज करके वैल्यू चेंज कर दिया, डायग्राम सब कुछ सेम तरह से सवाल पूछा है। तो क्या करें भाई, ऐसी D Q D Q D Q D Q total ring पर अगर इंटीग्रेट कर देंगे क्या बन जाएगा मेरा क्यू, तो टेंशन ही खत्म। तो D V D V D V इसको इंटीग्रेट कर दो, तो इधर बन गया वी के बटे root under R square plus X square, भैया ये भी कांस्टेंट हो गया, तो इंटीग्रेशन सिर्फ किसका होना है, D Q D Q D Q. देखो आर भी कांस्टेंट एक्स भी कांस्टेंट, इंटीग्रेशन के बाहर। What is D Q D Q, तो डी क्यू डी क्यू हो गया क्यू, यानी कि अब व्हाट इज आंसर, आंसर मेरा आ रहा है के क्यू बटे के क्यू बटे root under R square plus X square. ये बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब मत पूछो, रिपीट होता है एग्जामिनेशन में, वेरी इंपॉर्टेंट। तुम पास आए यू हो गया, नोट डाउन हो गया, के क्यू बटे इतना। अब मैं आप लोग को बताता हूं कि कैसे आप इसको याद रखोगे। के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर हमको पता है, कोई पॉइंट चार्ज के वजह से, कोई पॉइंट चार्ज के वजह से सीधा डिस्टेंस हो तो के क्यू बटे आर। लेकिन अगर सर्कल इस तरह से बना हुआ है, सर्कल इस तरह से बना हुआ, अब पूछते हैं कुछ दूरी पर, तो चार्ज कहाँ है? चार्ज इस पॉइंट पर नहीं है ताकि के क्यू बटे यही सीधा डिस्टेंस लिख दे, थोड़ा सा ऊपर है। यानी कि क्या करना है, के क्यू बटे टेढ़ा वाला डिस्टेंस लेना है। कौन सा डिस्टेंस लेना है? जब भी रिंग आए एक्सिस पर पूछे तो टेढ़ा वाला डिस्टेंस, ये तो कहीं से भी आप उठा करके लिख दो के क्यू बटे टेढ़ा वाला डिस्टेंस, याद रखिएगा। <clears throat> चलिए इसी पर बेस्ट सवाल। अच्छा, मेरे पास रिजल्ट क्या आया हुआ है? रिजल्ट ये है कि भाई कभी भी कोई अगर एक रिंग है और चार्ज यहाँ पर क्यू है तो इसके सेंटर पर, मान लो कि रेडियस are है, इसके सेंटर पर अगर बोलेंगे तो पोटेंशियल क्या होता है? क्या पोटेंशियल होता है? के क्यू बटे आर। तो के क्यू डिवाइडेड बाय आर, जो इसका रेडियस है वो है। अच्छा, एट ए डिस्टेंस एक्स पर जाकर के जब बोलेंगे, बताओ यहाँ पर पोटेंशियल क्या होता है? मेरा लैंग्वेज जो बोलता हूँ बच्चों उसको याद रखो यार, कि कभी भी कोई सर्कल के एक्सिस पर जाके बोले तो के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी, के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी, फॉर्मूला मत याद करो, फॉर्मूला भूल जाओगे। के क्यू बटे टेढ़ा का दूरी, तो टेढ़ा का दूरी कौन है? टेढ़ा वाला ये है, ठीक है, ये तो ये कितना यहाँ देखो R square plus X square, K Q बटे टेढ़ा वाला दूरी। मानते खराब लग रहा है सुनने में, खराब ये है, लेकिन ऐसे ही पढ़ो, <laughs> कभी कभी जिंदगी में खराब भी पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो सेंटर पर क्या और टेढ़ा दूरी पर क्या, तो एक रिंग के वजह से उसके सेंटर पर भी पोटेंशियल होता है और थोड़ा दूरी में भी पोटेंशियल होता है। इसको रिजल्ट के तौर पे मैंने लिखा ना कॉपी में, आप भी लिखो। चलो सबसे पहला <clears throat> ए पार्ट, एक हमारे पास रिंग है, सेंटर इसका सी वन, रेडियस आर है, एक और सर्कुलर रिंग है, centre C two, radius R, दोनों के बीच में मैंने डिस्टेंस दिया डी, और ये इस पर चार्ज क्यू है, उस पर चार्ज माइनस क्यू है। अगर डी डिस्टेंस दिया तो ये JEE मेंस हो गया, ठीक है। और अगर डी को हटा करके आर ही में लगा दूं कि रेडियस जितना आर आर है ना, ये भी आर ही है ना, R R R Rajamouli sir का मूवी, तो फिर आई I T हो जाता है 1992, यानी फर्क नहीं पड़ता है। तो मैंने आर हटा के डी इसलिए लगा दिया ताकि फॉर्मूला को आप समझ सको कि कैसे है। क्या पूछा है, find potential at centre C one, यहां पर पोटेंशियल क्या होगा? तो भाई potential at centre C one देखो क्या होगा, अगर एक ही रिंग रहता ना तो उसके सेंटर पर पोटेंशियल क्या होता है, के क्यू बटे आर. तो बोलेंगे potential at centre C one पर जो है ये भैया सी वन के वजह से भी होगा। तो सी वन के वजह से क्या होगा, देखो यहां पर पोटेंशियल होगा किसके वजह से, एक तो ये जो पहला सर्कल है उसका सेंटर पर है, तो पहला जो सर्कल है उसके सेंटर के कारण हो गया। लेकिन देखने की एक और चार्ज उधर है, तो भैया अगल बगल में कोई चार्ज होता है तो उसके वजह से भी यहाँ पर पोटेंशियल होगा। तो ये चार्ज जो है क्या है, एक रिंग पर है, एक रिंग पर है और वहां से डी डिस्टेंस दूरी पर ये सेंटर है। तो हमको अभी पढ़े रिजल्ट, कोई भी अगर रिंग होता है उसके एक्सिस पर हो गया एक तरह से, तो रिंग का एक्सिस पर ये लाई कर रहा है तो उस रिंग के वजह से भी यहाँ पोटेंशियल होगा। कितना, कितना, तो बोलेंगे क्या, पोटेंशियल एट सेंटर C1 होगा लेकिन ड्यू टू सेकेंड रिंग। कैसे लिखूं मैं इसको, पोटेंशियल एट सेंटर ऐसे लिखता हूं, due to first ring, due to first ring, तो फर्स्ट रिंग के वजह से भी और सेकेंड रिंग के भी वजह से होगा। चलिए तो देखिए क्या होगा। फर्स्ट वाला का तो सेंटर है, सेंटर पर तो बड़ी आसान होता है के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर, के क्यू बटे आर हो गया, लेकिन इसी जगह पर इसके कारण होगा तो कभी भी कोई रिंग का एक्सिस पर होता है तो टेढ़ा वाला दूरी लिखते हैं, टेढ़ा का टेढ़ा का टेढ़ा, टेढ़ा दूरी कौन है भाई, टेढ़ा दूरी ये दूरी है, और ये दूरी होगा कितना, यह है आर, यह है डी, तो this will be R square plus कितना डी स्क्वायर हो गया, एकदम ठीक ठाक ठीक ठाक लिखे तो के इंटू ब्रैकेट देकर लिख दीजिए क्योंकि माइनस चार्ज है तो माइनस चार्ज हो जाएगा, के क्यू बट्टे टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी है आर स्क्वायर प्लस कितना डी स्क्वायर। ये हो गया potential at centre C one. बहुत आसान, बहुत बार सवाल पूछा जाता है, याद रखिएगा। अब find potential at centre C two, तो बोले सी टू जो पॉइंट है ना इस रिंग का वो सेंटर है, तो सेंटर पर के क्यू बटे आर हो गया, ठीक है। लेकिन ये जो पॉइंट है यहां पर जो पोटेंशियल होगा, एक और चार्ज यहां लाई कर रहा है, ठीक है, तो वो है भाई रिंग पर है वो, तो रिंग के वजह से कुछ एक्सिस पर डिस्टेंस पर वो पॉइंट लाई करता है, तो कौन सा दूरी लेते हैं बोलो मेरे साथ, टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, यानी यहां पर निकालेंगे तो फिर से ये दूरी लेना पड़ेगा। आंसर will be same, टेढ़ा वाला दूरी जो होगा क्या होगा सेम, ये कितना डिस्टेंस हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस कितना डी स्क्वायर, देखो आर और क्या है डी। एक सेकेंड एक सेकेंड, तन्हाई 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 दोनों को पास ले आई, ठीक है, हाँ अब ठीक लग रहा है दिखने में। चलो लिखते हैं, तो potential at centre C two आ जाओ, यहाँ लिखता हूँ potential at centre C two जो होगा, एक तो सी टू पर जो होगा, एक तो सेकेंड रिंग के वजह से भी होगा और पोटेंशियल वहीं पर फर्स्ट रिंग के वजह से भी हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड रिंग का क्या लाइक कर रहा है वो सेंटर पर, तो के क्यू बटे आर, के क्यू, क्यू कितना है भाई माइनस है, तो के क्यू बटे क्या है रेडियस आर है तो आर, के क्यू बटे आर। लेकिन फर्स्ट रिंग जो है उसका हो गया टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, तो ये हो जाएगा क्या देखो प्लस के क्यू डिवाइडेड बाई टेढ़ा वाला दूरी मतलब कितना आर स्क्वायर प्लस कितना है डी स्क्वायर। ये हो गया potential at centre C two, this is equation number two, this is equation number two. कोई दिक्कत नहीं है, अब देखते हैं find potential difference between C one and C two. बहुत बारीकी, इसलिए लेक्चर वन टू जरूर देखा होना चाहिए कि भैया चेंज इन पोटेंशियल नहीं बोल रहा है हम सब, पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब होता है सीधा सीधी, क्या होता है सीधा सीधी, बता चुके हैं। तो सीधा सीधी का मतलब पहले क्या है सी वन, बाद में सी टू, इसका मतलब, इसका मतलब हो गया क्या कि हमसे पूछ रहा है सीधा सीधी मतलब क्या, V C one minus V C two, बताओ कि क्या V C one minus V C two potential difference. तो ए पार्ट ये, तो वी सी वन और माइनस वी सी टू, हम इसको करते हैं क्या, सब्ट्रैक्ट कर देंगे ए और ये हो गया बी। वही अगर बोलता ना find change in potential difference, find change, छोड़ potential difference, find change in potential between C one and C two, तो फिर फाइनल माइनस इनिशियल होता है। चेंज जब भी वर्ड लगाए तो भैया अलग चीज होता है, और सिंपल पोटेंशियल डिफरेंस लिखा तो सीधा सीधी पहले जो आया उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो V C one minus V C two, V C one minus V C two, V C one क्या है भाई ये, तो लिख लेते हैं के क्यू बटे आर, यह है माइनस, तो ये हो जाएगा minus K Q divided by देख लो रूट अंडर टेढ़ा वाला दूरी, तो R square plus D square ये हो गया। और माइनस लगाएंगे तो जो भी है उसमें माइनस लगा दो सब में, तो माइनस लगाएंगे माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, यानी कि खोल करके भी ब्रैकेट लिख रहा हूँ एक ही साथ देख लो, तो जो समझ में आ रहा है कि मैं एक लाइन और लिख दूँ, नहीं तो कहीं कंफ्यूजन ना हो जाए ना कि सर कैसे हो गया, छोड़ो एक लाइन लिख ही देते ताकि ज़िंदगी सुखद ही रहे, जो है लिख दो। तो यह है minus K Q divided by R plus क्या है के क्यू, एक मिनट जाएगा लेकिन डाउट किन्हीं को तो नहीं रहेगा, हाँ ये ठीक, चलो अब तो सब्ट्रैक्ट कर ही लेते हैं, जो है पहले लिख दिए है ना, अब करते हैं। ये क्या हो जाएगा भाई के क्यू बटे आर माइनस के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, हर बार यही बात बोलते रहिए तो अपने आप ठीक हो जाएगा। Minus minus plus K Q बटे आर, ये हो जाएगा माइनस के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, तो this is R square plus कितना डी स्क्वायर, कहानी खत्म। ठीक है, कुछ कुछ उड़ गया क्या है, कुछ नहीं उड़ा, आई कुछ नहीं उड़ा, नहीं उड़ा तो नहीं उड़ा। ये यही चीज़ दो बार है तो बोल देंगे टू के क्यू बटे आर, ठीक है। और ये वाला भी सेम चीज़ दो बार है माइनस में लगा हो तो बोलेंगे माइनस टू टाइम्स है भाई क्या के क्यू डिवाइडेड बाई टेढ़ा वाला दूरी, root under R square plus D square को भी बच्चे नहीं बोलेंगे, और जो बोलेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, फॉर्मूला जो है ना फिर बाद में भूलने लगोगे, तो मेरे को जिम्मेदार मत ठहराना <laughs> मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ, ठीक, आई विल नॉट बी जिम्मेदार। के क्यू बटे आर माइनस के क्यू बटे क्या हो जाएगा टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, टेढ़ा वाला दूरी, तो this is V C one minus क्या है वी सी टू। अब न्यूमेरिकल वैल्यूज अगर दे दिया तो आप निकाल लोगे, है ना, टू इंटू के क्यू बटे आर माइनस के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी। तो this is the potential difference. चलिए एक और पार्ट है इसका, आ, ये find work done in moving a charge Q naught, Q naught from point C two to C one. वही सेम सवाल, इसका डी पार्ट है कि सी टू पर जो है ना एक चार्ज रखा हुआ है क्यू नॉट और उसको बोलता है कि मूव करेंगे सी टू से लेकर हम आएंगे कहाँ तक, सी वन तक आएंगे। बोलता है क्या फाइंड वर्क डन। ये वर्क डन कोई लेकर आएगा, यानी कौन काम कर रहा है भाई, एक्सटर्नल आदमी ही तो कोई लेकर आएगा। तो यानी कि हमसे पूछ रहा है कि बताओ वर्क डन बाय एक्सटर्नल क्या होगा। जब भी फिजिक्स में बोले ना वर्क डन बाय एक्सटर्नल, तो लेक्चर वन टू में जो याद करवाए हैं ना, पढ़ा करके याद कराएं, कॉपी के कवर के ऊपर नाम जो लिखा हुआ, नाम के बगल में जो लिखाए हैं क्या लिखवाएं, जब भी कभी पूछे वर्क डन बाय एक्सटर्नल भैया डेल्टा यू होता है। डिफॉल्ट है, पूछ लिया वर्क डन ना, यानी पता है क्या अंडरस्टूड है, अंडरस्टूड है कि understood that is work is done slowly. यहाँ बोला नहीं है लेकिन ये अंडरस्टूड है, जब तक बोलेगा नहीं ना तब तक अंडरस्टूड है कि work done is slowly, slowly काम किया गया तभी ऐसा है। बोलोगे सर फास्ट काम करेंगे तो क्या होगा, अगला लेक्चर में आपको बताऊंगा वर्क एनर्जी थ्योरम पर कैसे जो है ना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगाते हैं और कैसे एक्सटर्नल, बड़ी अच्छा से वहां पर दो पैरामीटर से कंपेयर करके बताऊंगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो ठीक है, अब हमसे पूछा ये, अच्छा यू डेल्टा यू जैसी आए, डेल्टा मतलब क्या होता है चेंज, चेंज का मतलब होता है फाइनल माइनस क्या हो गया इनिशियल, ठीक है। फाइनली तो भाई पहले इनिशियली रखा हुआ कहाँ था, सी टू पर, इनिशियली यहाँ था सवाल में बोला है, और फाइनली यहाँ आया है। तो ये जो पॉइंट है मेरे लिए ये क्या है भाई इनिशियल, और फाइनली चार्ज को लेकर हम आए हैं यहाँ, तो दिस इज फाइनल। ये मत समझ लीजिए कि वन इनिशियल है टू फाइनल है, नहीं भैया सवाल क्या कह रहा है, इसलिए उलट पुलट करके मैंने यहाँ दिया है, जैसे सवाल पूछ रहा है वैसे लिखना है, ठीक है। तो फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनल है यहाँ, फाइनल है यहाँ, तो क्या लिखोगे U one minus initially, initially कहाँ है यहाँ, तो दिस इज यू टू। फाइनल और इनिशियल ये देखना है, फाइनली कहाँ है इस सेंटर पर, इनिशियली कहाँ है इस सेंटर पर, हो गया। अच्छा अब क्या करें, हाउ टू फाइंड यू, तो भैया यू होता क्या है, बड़ी अच्छा से we potential जो होता है कितना वर्क डन एक्सटर्नल किया है बटे कौन सा चार्ज हम उठाकर ला रहे हैं इन्फिनिटी से, और यही एक्सटर्नल वर्क, वर्क डन जो है हो जाता है पोटेंशियल एनर्जी ये, यानी कि जब भी यू पूछे तो कैसे लिखेंगे क्यू नॉट आई इंटू क्या हो जाएगा वी। कोई दिक्कत उम्मीद है नहीं होना चाहिए। इन्फिनिटी से पॉइंट पी पर पकड़कर लाते हैं तो पी पर पोटेंशियल एनर्जी हो जाता है, और बस डिवाइड कर देते हैं क्यू नॉट से, तो पोटेंशियल भी कहाँ होता है उसी पॉइंट पर होता है, पोटेंशियल कहाँ होता है उसी पॉइंट पर होता है। यही सब चीज़ तो नहीं समझ में आता है <laughs> बहुत कुछ कर लो फिर भी नहीं समझ में आता है। सब बड़ी अच्छा से आप लोग को ऐसे बताए हैं कि भाई पांच कलम खरीदते हैं तो दाम बीस रुपया है, वर्क डन एक्सटर्नल करते हैं, जितना करते हैं वही एनर्जी है। पोटेंशियल क्या होता है, एक कलम खरीदो तो कितना दाम होता है, दैट इज पोटेंशियल। तो आप डिवाइड कर दो बीस बटे पाँच तो एक कलम का निकलता है। सिंस पाँच कलम खरीद रहे हैं, बीस रुपया दाम है, तो यही कलम खरीद रहे हैं, एक कलम का दाम कितना होगा, यानी यही कलम का बात करें तो पी तो पी ही है भैया, है ना, ए बी सी डी नहीं होगा कुछ और। तो उस तरीके से भी आप समझ लो जैसे समझाए हैं, ठीक। तो कहने का मतलब क्या, किस चार्ज को आप पकड़ के ला रहे हो, किस पॉइंट पर ला करके आपने रखा है, तो उसी पॉइंट का पोटेंशियल वही पॉइंट का पोटेंशियल एनर्जी। तो यहाँ से मेरे लिए क्या हो जाता है, you one अगर बोला गया है, या फिर ऐसे देखो बोलो, अगर बोले पोटेंशियल एनर्जी एट सी वन, तो जिस चार्ज को आप पकड़ के ला रहे हो, जिस पॉइंट पर ला के रखे हो वहाँ का पोटेंशियल, ठीक है। अगर you see to, तो बोलेंगे कौन सा चार्ज आप पकड़ के ला रहे हो और कहाँ पर आप ला कर रखे हो, उस पॉइंट का पोटेंशियल। जो रख रहे हो वही, जो रख रहे हो वही। बहुत खतरनाक चीज़ है। हिंदी में समझो बच्चों, कौन सा चार्ज हम पकड़ के ला रहे हैं और कहाँ पर ला के रखे हैं। जहाँ पर आप ला, ला कर रखे हो वहीं का एनर्जी और वहीं पर बस वो क्या हो जाएगा, पोटेंशियल, ठीक है। तो you one क्या हो जाएगा भाई, सी वन सी टू कर देता हूं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना। This is C one, this is C two. तो you see one कैसे लिखोगे, Q naught into V C one minus Q naught into V C two. हो गया, नोट डाउन कर लीजिए। तो यहां से देखें क्यू नॉट अगर हम कॉमन ले ले तो मेरे लिए आ रहा है वी सी वन माइनस कितना है वी सी टू। देखो गौर करके, अभी हम लोग निकाल चुके हैं V C one minus V C two कितना है, V C one minus V C two क्या है भाई, के क्यू बटे आर माइनस के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी, टू टाइम्स जो है वही उठाकर हम वहां रख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो एक चीज कैलकुलेट किया हुआ दूसरा चीज में यूज हो जाता है। के क्यू नॉट इंटू ये हो जाएगा टू टाइम्स के क्यू बटे आर माइनस के क्यू बटे टेढ़ा वाला दूरी। तो ये हो गया मेरा वर्क डन बाई एक्सटर्नल, कितना काम करेगा किसी चार्ज को वहां से वहां लाने में। अब कभी कभी बोल देगा सी वन से सी टू लेके गए, सी टू से सी वन लेके गए, फर्क क्या पड़ता है, जो बोला है इस स्टेपिंग से, ये तो ट्रिक लगा लो बस, उसके बाद लिख लो जो भी है। तो उम्मीद है बच्चों अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगला पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी और यही सब चीज़ का और डिटेलिंग में जो है फॉर्मूला कैसे एनालिसिस करते हैं, कैसे कैसे सवाल पूछता है, और प्लस माइनस में सिली मिस्टेक इतना ज़्यादा होता है ना एग्जामिनेशन में, जिसका कि मैं बता नहीं सकता, लाखों स्टूडेंट्स के मात्रे में गलती करके आते हैं। ये एक सच्चाई है एकदम, इसमें इसमें कोई ये नहीं बोल सकता नहीं सर सब सही करके आते होंगे, नहीं, क्योंकि सेम ही आंसर बस सब्ट्रैक्शन में जो आप करके लाए ना, बस प्लस और माइनस का खेल होता है। पंद्रह आ गया, अब प्लस पंद्रह और माइनस पंद्रह, बस तीन चार लाख प्लस पंद्रह मार्क के हैं, तीन चार लाख जो है जितने स्टूडेंट बैठे बट जाता है प्लस माइनस में। हम चाहते हैं कि वो गलती ना हो, ठीक, बस तो वो सब ठीक होते चले जाएगा धीरे धीरे, ठीक। मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.